हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं CA Ruchi Goyal. I am sure आप बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे होंगे कि Income Tax Returns की ड्यू डेट एक्सटेंशन पे क्या अपडेट है, तो उसी को शेयर करने के लिए मैंने आपके साथ ये वीडियो बनाया है। मैं आपको बताने वाली हूँ कि करेंटली क्या सिचुएशन है Income Tax Return Filing का, कितनी रिटर्न्स अपडेट हो चुकी हैं, अपलोड हो चुकी हैं और कितनी बाकी हैं, क्या रहेगा स्टेटस। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, मैं एक अपडेट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। The due date to file income tax returns for financial 1920 this year is thirty first December 2020 after multiple extension. ये बोल रहा है कि मल्टीपल एक्सटेंशन हो चुकी है, बट हम स्टिल एक्सटेंशन को डिमांड कर रहे हैं। सिमिलरली Tax Audit की ड्यू डेट है थर्टी फर्स्ट जनवरी, लेकिन Tax Audit की रिपोर्ट जो है वो अभी भी थर्टी फर्स्ट दिसंबर उसकी ड्यू डेट है। तो tax income tax returns file करने की और Tax Audit सबमिट करने की ड्यू डेट ड्यू डेट अभी भी थर्टी फर्स्ट दिसंबर ही है। बहुत सारे टैक्स प्रोफेशनल्स हैं जो कि रिक्वेस्ट कर रहे हैं एक्सटेंशन के लिए। सब लोग कोविड की वजह से काफ़ी एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं, ये बोलते हुए कि काफ़ी डिफिकल्ट है इस टाइम पे Income Tax Return और Tax Audit का वर्क कंप्लीट करना, क्योंकि यही ड्यू डेट है GST Annual Return की भी और यही ड्यू डेट है Income Tax Return की, Tax Audit Return की, सबकी। इसके बाद जो है वो डेटा शेयर किया गया है कि कितनी रिटर्न्स फाइल हो गई हैं और कितनी रह गई हैं। Yet the ITR numbers post a degrowth of forty eight, forty four point eight seven percent for assessment 2021 year to one basis. अगर हम डेटा कंपेयर करें कि कितनी रिटर्न्स आपके पिछले साल फाइल हुई थी और कितनी इस साल फाइल हुई है, तो 44% का डी ग्रोथ है, डिक्लाइन है। कितना बड़ा नंबर आप समझ सकते हैं। 45% के अराउंड अभी तक रिटर्न्स फाइल नहीं हुई है, जबकि नंबर इंप्रूव होना चाहिए। Every year tax payers increase होते हैं। The number has improved from October 2020 which closed at a degrowth of 54%. अक्टूबर के बाद काफ़ी returnfiling हुई है, पहले 54% था, अब 44.87% पे आ गया है। लेकिन जो डेडलाइन है बस आई गई है, जस्ट 15 डेज मान सकते हैं आप, अब तो 15 डेज भी नहीं है वैसे। A total of 1 crore 15 lakh 35,000 IT returns in form ITR 1 have been e-filed for assessment 2021 as on 30th November 2020, जबकि 63 lakh IT returns in form ITR 1 have been submitted offline. Offline भी हुई है और ऑनलाइन भी उन्होंने उन्होंने नंबर्स दिए हैं कि कितनी हुई है कितनी नहीं हुई है। इतनी सारे रिटर्न के बाद भी जो अभी डी ग्रोथ हुई है वो 44% की है ITR 1 में। ये सिर्फ ITR 1 के डेटा को बता रहा हूँ, उसमें भी 44% का डी ग्रोथ है। और मोस्टली जो सैलरीड होते हैं, जैसे आपको पता ही होगा उनके, और या फिर वन हाउस प्रॉपर्टी होती है, उन सबको ITR 1 फाइल करनी होती है। तो जिसमें भी मोस्टली हमारा जो जो एसएससी बेस्ड है वो ITR 1 वाला ही है, उसमें भी 44% का डिक्लाइन है। उसके बाद उन्होंने बताया है कि उसके बाद भी अगर हम बाकी देखें, बाकी रेस्ट फॉर्म्स को देखें ITR 6 को छोड़ के, तो उसमें सबसे ज़्यादा डी ग्रोथ है 81% का। आप देखिएगा कितना बड़ा डिक्लाइन है। तो इसका मतलब अभी बहुत सारे, इनफैक्ट मेजॉरिटी पीपल ने तो अभी ITR फाइल नहीं की है। ITR 6 को हम इसलिए एक्सक्लूड कर रहे हैं कि वो कंपनी एसएससीज के लिए है और उनको Income Tax Audit के साथ ही फाइल करनी होती है।
तो उनके पास स्टिल टाइम है जनवरी तक का, तो उसको हम एक्सक्लूड कर देते हैं। उसके अलावा हमने कंपेयर किया और बताया कि 81% का डी ग्रोथ है। तो इतने सारा जो अभी काउंट है जिन्होंने फाइल नहीं की है, तो हम डेफिनेटली ये तो अज्यूम नहीं कर सकते कि ये लोग रिटर्न फाइल नहीं करने वाले हैं, जबकि ये वो लोग हैं जिनको फाइल करनी है, लेकिन बिकॉज ऑफ सर्टेन रीजंस, चाहे कोविड को मान लीजिए चाहे इनकैपेसिटी को मान लीजिए, वो रिटर्न अभी फाइल नहीं कर पाए हैं। <clears throat> अभी भी र्यूमर्स तो चल रहे हैं कि ड्यू एक्सटेंड हो गई है, होगी, क्योंकि बहुत सारी रिप्रेजेंटेशंस भी हुई है, लेकिन एज सच कोई भी अभी कॉन्फर्म न्यूज़ नहीं है। उसके अलावा अगर ये बोलते हैं कि जो रिटर्न्स हैं, इन्होंने बताया कि कितनी रिटर्न्स होंगी महाराष्ट्र गुजरात में, तो उन्होंने उसको भी डिटरमाइन किया है और बताया है। इसके अलावा इन्होंने बताया कि कितनी एसोसिएशंस हैं जिन्होंने पिटिशंस लगाई हैं फाइनेंस मिनिस्टर को कि ड्यू डेट को एक्सटेंड किया जाए, जैसे कि 5 leading CA associations have petitioned with the finance ministry for an extension in income tax, GST audit and returnfiling dates up to 31st March 2021. तो जो रिक्वेस्ट की गई है ड्यू डेट एक्सटेंशन जो 31st मार्च 2021 तक की की गई है ऑन और बिफोर द ड्यू डेट वाली रिटर्न्स, 139(1 वाली रिटर्न्स। और इसमें Karnataka state chartered accountant associations भी हैं, ऑफ अहमदाबाद हैं, सूरत हैं, बॉम्बे हैं, लखनऊ चार्टर्ड अकाउंटेंट सोसाइटी है। कुछ मैंने आपके साथ रिप्रेजेंटेशंस ऑलरेडी शेयर भी की हैं, कुछ रिप्रेजेंटेशंस और भी लगाई गई हैं ड्यू डेट एक्सटेंशन पे। इसके अलावा इन्होंने बोला है भी क्रिटिकल पोजीशन है इस वक्त, तो कोविड नाइन्टीन की वजह से Income Tax Audit कंप्लीट करना बहुत ही मुश्किल काम है, जिसके साथ साथ अभी GST audit भी ड्यू है, वो भी कंप्लीट करना, Income Tax Return फाइल करना, एवरीथिंग टुगेदर बहुत ही मुश्किल काम है करंट सिनेरियो को देखते हुए। इसीलिए एक्सटेंशन मांगा जा रहा है, चाहे वो Income Tax Audit की बात हो, चाहे Income Tax Return की बात हो, चाहे GST Annual Returns की बात हो, हर किसी के लिए ड्यू डेट एक्सटेंशन मांगा जा रहा है। लास्ट में इन्होंने कंक्लूड करते बोला है कि tax professionals are also hoping to receive early notification for any due date extensions. ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि लास्ट मिनट आप इन्फॉर्म करते हैं कि ड्यू डेट एक्सटेंड हुई है, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप टाइमली इन्फॉर्म कर दीजिए ताकि सब लोग उसके अकॉर्डिंग प्रिपेयर हो जाएं, थोड़े से रिलीव्ड हो जाएं। आपको लास्ट डे में अगर आपको रिलीज़ करना है ड्यू डेट एक्सटेंशन का तो प्लीज़ लास्ट डे मत कीजिए, अभी से आप ड्यू डेट को एक्सटेंशन का नोटिफिकेशन दे दीजिए, क्योंकि कुछ ही दिन बचे हैं, सब लोग बहुत ज़्यादा होप लगाए बैठे हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री से। इसी तरह हम भी होप लगा रहे हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री से और हमारी भी रिक्वेस्ट है फाइनेंस मिनिस्टर से कि प्लीज़ आप ड्यू डेट को एक्सटेंड कर दीजिए, लोगों को रिलीफ दीजिए। ऑलरेडी बहुत ही पैनिक सिचुएशन में है सब लोग कोविड नाइन्टीन की वजह से, और ज़्यादा पैनिक मत कीजिए, प्लीज़ ड्यू डेट एक्सटेंड ज़रूर कीजिए। बहुत सारे लोग हैं जो रिटर्न फाइल करना चाहते हैं बट क्योंकि लॉकडाउन है, कर्फ्यू है, पार्शियल कैपेसिटी पे काम कर रहे हैं, वो रिटर्न फाइल नहीं कर पा रहे हैं, बट डेफिनेटली लोग करना चाहते हैं रिटर्न फाइल। थोड़ा सा टाइम दिया जाएगा तो अच्छी काउंट आएगा returnfiling का, लोग अपना एक्चुअली रिटर्न ढंग से भर पाएंगे। तो ये मेरी रिक्वेस्ट है फाइनेंस मिनिस्टर से और सबसे डिपार्टमेंट से कि प्लीज़ ड्यू डेट एक्सटेंशन दी जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहे, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thanks for watching my channel. Thank you.